नमस्कार दोस्तों, Hind Motivation चैनल में आपका स्वागत है। प्रस्तुत है चाणक्य नीति की वीडियो। वीडियो को अंत तक देखना आवश्यक है क्योंकि अधूरा ज्ञान सदैव घातक होता है।
chanakya niti, शत्रु का सबसे बड़ा हथियार क्या होता है? दोस्तों, चाणक्य ने नंद वंश को क्यों मान लिया था अपना शत्रु और किस नियति से किया था परास्त? मगध राज्य में किसी यज्ञ के दौरान महाराज नंद ने चाणक्य को अपमानित किया था। इसके बाद चाणक्य ने पूरी सभा के बीच नंद वंश के राजा से बदला लेने की प्रतिज्ञा ली। दोस्तों, आप भी जानना चाहते हैं कि किस नियति के अनुसार और किस तरह चाणक्य ने अपने अपमान का बदला लिया और शत्रु का सबसे बड़ा हथियार क्या होता है, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि फ्यूचर में वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, बिना देर किए हुए शुरू करते हैं आज का वीडियो। आचार्य चाणक्य सम्राट चंद्रगुप्त के शिक्षक होने के साथ ही भारतीय विचारक माने जाते हैं। चाणक्य को एक दूरदर्शी राजनेता के रूप में मौर्य साम्राज्य का संस्थापक और संरक्षक माना जाता है। कौटिल्य की विद्वता, विचक्षणता और दूरदर्शिता का बखान भारत के शास्त्रों, काव्यों तथा अन्य ग्रंथों में किया गया है। भारतीय विचारक मानते हैं कि चाणक्य उन लोगों में से एक हैं जिन्होंने सबसे पहले एक छत्र भारत की कल्पना की थी। हालांकि कई लोग ऐसा मानते हैं कि चाणक्य अगर एक बार नाराज हो गए तो उनके क्रोध की अग्नि से बच पाना असंभव के समान था। कौटिल्य द्वारा नंद वंश का विनाश और मौर्य वंश की स्थापना का हिस्सा बहुत ही प्रसिद्ध व महत्वपूर्ण है। आइए जानते हैं किस बात पर चाणक्य नंद वंश के राजा से हो गए थे क्रोधित। राजा ने किया था आचार्य चाणक्य का अपमान। मगध राज्य में किसी यज्ञ का आयोजन किया गया था। इस यज्ञ में चाणक्य भी पहुंचे और जाकर एक प्रधान आसन पर बैठ गए। वहां मौजूद महाराज नंद ने उन्हें आसन पर बैठे देख चाणक्य की वेशभूषा को लेकर उनका अपमान किया और उन्हें आसन से उठने का आदेश दिया। इसी बात से क्रोधित होकर चाणक्य ने पूरी सभा के बीच नंदवंश के राजा से बदला लेने की प्रतिज्ञा ली। उन्होंने राजा से कहा कि व्यक्ति अपने गुणों से ऊपर बैठता है, ऊंचे स्थान पर बैठने से कोई भी ऊंचा नहीं हो जाता है। अपनी प्रतिज्ञा को पूरा करने के लिए आचार्य चाणक्य ने एक साधारण से बालक राजकुमार चंद्रगुप्त को शिक्षा दीक्षा देकर सम्राट की गद्दी पर बैठा दिया।
इस नियति से लिया बदला। चाणक्य ने अपने अपमान के समय मौन रहना ही उचित समझा और बदले की आग को अपने अंदर सजो कर रखा। चाणक्य के अनुसार अगर कोई अपमानित करे तो चुप रहें, हो सके तो ऐसे लोगों की तरफ देखकर केवल मुस्कुरा दें, जिससे वह खुद ही अपमानित महसूस करने लगे। उन्होंने पोरस को अपने साथ लिया और भी कई देश के राजाओं को मिलाकर घनानंद पर आक्रमण कर दिया। उनका ऐसा मानना था कि देश को आगे बढ़ाने के लिए पूरे देशों से संबंध मजबूत करना बहुत अहम है। आचार्य चाणक्य ने जासूसों की एक बड़ी सेना बनाई जो मगध के अंदर की खबर लाकर उन्हें देते थे। उनके अनुसार कभी भी शत्रु के बारे में गुस्से से नहीं सोचना चाहिए, क्योंकि इससे आपकी विश्लेषण की क्षमता खत्म हो जाती है। महर्षि के भेष में चाणक्य कई जगह कथा सुनाते थे, जिसके दौरान वे लोगों को चंद्रगुप्त की सेना में शामिल होने के लिए प्रेरित करते रहते थे और प्रेरित करने के बाद फिर एक बेहतर सेना का आयोजन करते थे। और दोस्तों, चाणक्य नीति में शत्रु का सबसे बड़ा हथियार होता है उकसाना, तो इस उकसाने से हम लोगों को बचना चाहिए। दोस्तों, ये थी चाणक्य नीति की बेहद अनमोल बातें जो हमने आपके समक्ष प्रस्तुत की। आपको कैसी लगी हमें कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताएं। ऐसी ही नॉलेजेबल वीडियो को देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि फ्यूचर में वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। हम मिलते हैं दोस्तों एक और ऐसी ही नॉलेजेबल वीडियो के साथ। जब तक के लिए जय हिंद।